स्वर्म अप्टिकल इंस्टुमेंट का नुमेरिकल 11 अप्टिकल इंस्टुमेंट यूस्ट वर अंगिलर मैंनिफिकेशन थे 25 डियोप्टर अब्जेक्टिव थे 20 डियोप्टर आपिस्टूब लेंथ 25 सेंटिमेटर विन दा आई इसलिष्टेंट तो ए और बी पार्ट करना है तो ए पार्ट में काया कि वेदर इट इस माइक्रोस्कोप और टेलिस्कोप और बी पार्ट में वट इस दे एंगिलर मैगनिफिकेशन प्रोडूस्ट तो एफ 11th से 10 निमेरिकल से 10th से 10 निमेरिकल ने इस कंपर नाइक्रोस्कोप होगा और बिदेंटा क्या दिया है कि अबर एक अब्जेक्टिव चेंगा अब्जेक्टिव का पार्ट दिया हुगा है 25 ड्रक्ट अब्जेकशन पार्षिंच कि पावर दिये 20 डायक्टर और उनके बीच में सेपरेशन 25 सेंटीमेटर दिया हुआ है तो कंपॉंड माइक्रोस्कोप अभी तब देखा है कि कंपॉंड माइक्रोस्कोप की जो माः फोकल लेंथ कम होता है dramering याजदा यरी भाव क्वकल रैंट करना फोकल युद्ट क्가 राएगा फॉकल लेंथ कि मतलब सिल्ट सेंटीमेटर में चाहिए तो 100 आपन-प atención CC के यह 24 सेंटीमेटर और यह फॉकल लेंथ तो यह focal length मतलब 1 upon P cm में चाहिए तो 100 upon P है और 100 upon 20 मतलब 25 मतलब एक focal length IIT 5 cm focal length of objective is smaller than focal length of eye lens तो यह होता है compound microscope में औब्जेक्ट्ट के focal length माइक्रोस्कोप तो यह जो इंस्टुमेंट हमें दिया हुआ है वो compound microscope होगा यह होगा यह पार्ट का answer अगर जो भी इंस्टुमेंट है उसका angular magnification फैंड करो तो अब हमें पता चला है कि एक कंपॉंड माइक्रोस्कोप है तो पर माइक्रोस्कोप का magnification मतलब है तो इसके जो इसका माइक्रोस्कोप का का मेगनिफिकेशन वह डिपेड़न होता है कि ओपजेक्ट इमेज कहा पर बनेगी दिया हुआ है कि आइस आर लिष्ट स्टेंड आइस आई इस लिष्ट इसका मतलब आई इस्टेंड में हो रही है मतलब आइस आर रिलाक्स तो वह यह 6-8 टे मेरीकल जो आपने किये तब हमन मतलब इमेज जो फाइनल बनेगी वह इंफिनिटी पे बन रही है तब आइज रिलाक्स होते हैं मतलब लिश्टेंड होते हैं तो उसकेस में जो ए मैगनिफिकेशन आएगा वह आता है डी अपॉन एफ मतलब लिश्टेंड आए पावर जो होगी ओ अपन यू इसके मैगनिफिकेशन के कारण आएगा डी अपॉन एफ उपन यू तो अब यू कैसे इसकी पाता है फाइनल इमेज कहा पर मिलने वाली ओ पता है तो ये length इसका working क्या होता है यहां पे जो कोई object होगा इसकी image कहीं भी मिलेगी ओ image act होगे as an object for this less इसे हम इस तरह से adjust करेंगे कि हमें inverted image मिलने वाली है और magnified image मिलने वाली है तो ओ image कहा भी मिल रही तो इस question में कहा है कि इंफिनिटी पर मिलने वाली है sponsor इसके कारण छाहिए फार i раза अगरव हम देखते हैं तो image watersy इंफिनिटी पर म मिलने वाली मतलब उसके अब्जेट इसके focus पर चाहिए तो यह object से फोकस को जाहिए तो यह 74 यह टुटल होगि यह ऐसमें करेंगा यह रहेगा यहां से इसका इसके ना अगर हम फिर एमने कि अ पह点के लिए हमें कितना मिलेगा तो टोटल लेंद माइनस फोकल लेंद तो उसके लिए पहले उसका अब्जेक्टिव लेंज तो वी नॉट कितना मिलेगा एल माइनस एफ ए और एल कितना है एल दिया हुगा है ट्वेंटीफाईव और फोकल लेंद यह है फाइव मतलब वी नॉट आएगा 20 cm अगर 20 cm ने फोकल लेंद हमें पता है तो वी और ऑब्जेक्टिव के लिए फोकल लेंद वैंड की 4 तो इस इक्वल टो जो यहाँ पे 20 minus one upon a quite a ऊस्य साथ में चला ह जाएगा तो वनापन यूनाट इसielt को डूनपन 20 इस सद्मीनिनर ji माइनस होगा वनापन 4 इसे आपन फुर से मल्टिप्लाइ करते हैं उपर में चेक सिर्ल naw passion u not तो यू नॉ नॉट व्यूनॉ नहीं क्विशिन इस व मनापान यू नॉट सांथज सॉ ईक्विश्न घूर को une क्वेरह और泊न कि इक यूilar के दिवस्तिंग इसकाएं के लिए वह टो फ्रॉमन एक स्वावरा और एंग्रेंट मानिकिविकेसर ऑधी दथीवरौ वन अपन यू नॉट मतलब यह होए फोर आपन ट्वेंटी माइनस इन में बता रहा है कि और लेंस के अपोजिट हैंड में अब्जिट होगा और डी अपन डी कितना है ट्वेंटी फाइव और फी फोकल लेंग्थ आई पिसका आई लेंस का वह है फाइव यह ट्वेंटी कि दर चला रहा है और यह फाइव मतलब मागनिफ केशन कितना आ रहा है ट्वेंटी